गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आप मेरा चैनल देख रहे हैं MOHANSIR lecture 02। देखिए फ्रेंड, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पर आपको TGT PGT के वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछ लिए गए हैं बिल्कुल इजी वे से विद कॉन्सेप्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम इस सीरीज का पार्ट नंबर 6 कर रहे हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करता हूं इस पार्ट 6 में जितने भी क्वेश्चन हैं उनका बेसिक मैंने पार्ट नंबर 5 में समझाया है बिल्कुल अच्छे से। पहले आप पार्ट नंबर 5 देख लीजिए, उसके बाद गारंटी लेता हूं पार्ट नंबर 6 के हर एक सम आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएंगे। और पार्ट नंबर 5 का जो है मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ये चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहां circle में जाके पार्ट नंबर 5 पहले देख लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या कहता है ये, the straight line, एक स्ट्रेट line है, will be normal to the circle. भाई इस circle पे नॉर्मल है, तो याद रखना भाई जो नॉर्मल होता है ना किसी circle के ऊपर, वो क्या होता है, वो एक line होती है नॉर्मल जो circle के सेंटर से तो पास करती है और उसके टेंजेंट के ऊपर है ना वो line परपेंडिकुलर होती है, तो वो क्या होता है, नॉर्मल होता है। यानी कि अगर मैं इसको L नाम दे दूं, इस line को M नाम दे दूं, तो L क्या होगा, नॉर्मल, और M क्या होगा, टेंजेंट। एंड जो नॉर्मल है वो परपेंडिकुलर होगा उसके टेंजेंट के ऊपर। इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब देखिए जो आपको इस circle की इक्वेशन गिवन है, x plus ए का स्क्वायर प्लस y plus B का square is equal to R square. यहां से इसके सेंटर आ जाते हैं, जो सेंटर हैं circle के वो इस इक्वेशन से क्या आ जाते हैं, minus A and minus B. अगर ये बात आपको नहीं पता है कि इस इक्वेशन से मैंने ये सेंटर कैसे निकाले हैं, तो circle वाली सीरीज का फर्स्ट पार्ट देख लीजिए, वहां पे बिल्कुल बारीकी से बताया गया है। पहले वो पार्ट देखिए, फिर पता लग जाएगा ये सेंटर मैंने कैसे लिए हैं। यानी कि सेंटर क्या आ गए, सेंटर तो minus A and minus B आ गए। बट आप एक बात याद रखना, जो एल आपका नॉर्मल था उस नॉर्मल के ऊपरी तो है सेंटर ही है। देखिए जो ये line है इस line के बिल्कुल ऊपर है सेंटर, तो याद रखना इस line की इक्वेशन को ये सेंटर सेटिस्फाई करेंगे। जो आपको line की इक्वेशन गिवन है y is equal to.
m x plus c, अगर मैं इनमें सेंटर रखूं, सेंटर y की वैल्यू क्या है माइनस बी, एम एक्स की वैल्यू क्या है माइनस ए प्लस सी, तो यहां से देखिए क्या होगा, ये c is equal to, ये m ए माइनस का हो जाएगा, राइट साइड जाके लेफ्ट साइड जाके प्लस का, ये minus b, c is equal to m a minus b, ये रिलेशन देखिए c is equal to m a minus b, option A इसका करेक्ट आंसर है। देखिए फ्रेंड एस्टेट 2000 का ही क्वेश्चन है ये, और किस वे से आपको पूछा गया था, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, बट कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल गहराई से यूज हो रहे हैं यहाँ पे। तो वीडियो नंबर 1 इस सीरीज की और वीडियो नंबर 5 जरूर देख लीजिए, बेसिक क्लियर होते ही इन समों को तो आप बिल्कुल इजी वे से अटेम्प्ट कर पाओगे। चलिए 43 सम के ऊपर चलते हैं। क्या कहता है, एक Line दे दी, ये एक Line है, विल टच द circle. भाई Line जब circle को टच करती है तो याद रखना, देखो समझो, ये एक circle है, हम्म, और ये किस टाइप का circle है, ये वो circle है जिसके सेंटर 0 0 है और रेडियस ए है, ठीक है। वीडियो पार्ट नंबर 1 जरूर देख लीजिएगा। ये जो आपको circle गिवन है ना, इस circle के सेंटर तो 0 0 है और इस circle की जो रेडियस है ना वो ए है, ये, ये रेडियस होती है, ए स्क्वायर में से ए ले लेते हैं। यानी कि अब आपके पास क्या है, circle का सेंटर पता है, circle की रेडियस, यानी कि यहां से लेके ये बाउंड्री तक की आपने डिस्टेंस पता है। अब ये क्या कहता है, जो ये Line है ना इस circle के ऊपर टेंजेंट है, इस Line की इक्वेशन है आपके पास क्या है, x cos alpha plus y sine alpha minus p is equal to 0। और आपको अच्छे से पता है कि भाई पॉइंट से अगर किसी Line की डिस्टेंस निकालनी हो, मतलब देखिए ये डिस्टेंस निकालनी हो, इस पॉइंट से इस Line की डिस्टेंस निकालनी हो तो उसका फॉर्मूला क्या होता है मैं अभी बता देता हूं। बट यहां देखिएगा, इस पॉइंट से इस Line की डिस्टेंस तो ए है, क्योंकि वो तो इसकी रेडियस ही तो है ए, और इस circle का सेंटर ओरिजिन है और रेडियस ए है, तो वो होगी रेडियस। और जो यहां से लेके यहां तक की लेंथ ए है, बट अगर मैं एक पॉइंट से, ये पॉइंट क्या आपका 0 0, इससे जो ये एक Line है, देखिए ये वाली Line है ये, इस पॉइंट से इस Line की डिस्टेंस निकाल लूं, वो क्या होगी फॉर्मूले से, बट यहाँ हमारे को डायरेक्ट दिख रहा है वह तो ए है, बट फॉर्मूले से निकालेंगे क्योंकि हमने तो रिलेशन निकालना है ना। तो वो क्या होगी, ये जो पॉइंट है ना उस Line में रख दो, एक्स की जगह 0 रख दो, तो ये 0 कोस अल्फा हो जाएगा, ठीक है, एक्स की जगह जीरो प्लस वाई की जगह भी जीरो रख दो, जीरो साइन अल्फा, और ये माइनस का पी एज इट इज रहेगा। नीचे आपने अंडर रूट में लेना है, क्या लेना है, जो आपको लाइन गिवन है ना, जो एक्स का कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर कर दो, और जो वाई का कोफिशिएंट है ना उसका स्क्वायर कर दो, है ना, ये लेंथ आ जाती है। और इस पूरे को मोड में लेना है क्योंकि लेंथ नेगेटिव नहीं होती। तो यहाँ से a इज इक्वल टू, देखिए ये जीरो हो गया, जीरो की साइन अल्फा के साथ मल्टीप्लाई जीरो, तो ये माइनस पी अपॉन, अब देखो cos square alpha plus sine square alpha one, one का स्क्वायर रूट वन, और ये मोड के अंदर है, मोड के अंदर है तो ये क्या हो जाएगा, पी पॉजिटिव हो जाएगा। A is equal to P relation बना है, यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा। देखिए PGT 2013 यूपी पीसीएस प्री 1999 में क्वेश्चन पूछा गया है, कितना इजी सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम क्या कहता है आपका, नेक्स्ट सम 44 है, क्या कहता है, if a x plus b y is equal to c is tangent to the circle. देखिए ये वो circle है जिसका सेंटर तो जीरो जीरो है पर रेडियस चार है, सेंटर तो जीरो जीरो है पर रेडियस क्या है इसकी, चार यूनिट है। अब ये टेंजेंट है, जो जैसे मैंने पिछला सम किया था ना वैसे ही करूंगा। ये टेंजेंट है, इसकी इक्वेशन है a x plus b y minus c is equal to zero. अब देखिए मेरे को एक बात पता है, अगर मैं सेंटर से जो ये टेंजेंट है, ये टेंजेंट मान लीजिए P है, अगर मैं सेंटर से इस टेंजेंट की जो डिस्टेंस निकालूं, देखिए ये वाली, यानी कि C से P की डिस्टेंस निकाल लूं, वो क्या होगी, वो तो इसकी रेडियस होगी फोर। और अगर मैं एक पॉइंट से और एक लाइन की डिस्टेंस निकाल लूं तो वहां से भी इक्वल आना चाहिए, तो वहां से फॉर्मूला होता है, ये पॉइंट उस लाइन में रख दीजिए, ये हो जाएगा जीरो ए, एक्स की जगह आपने जीरो रखना है, पी वाई की जगह भी जीरो रखना है, जो कांस्टेंट है उसको as it is upon under the root जो एक्स का कोफिशिएंट है क्या है, a square plus b square, और ये सारे का सारा मोड के अंदर, ठीक है। अब देखो यहाँ से क्या बचेगा, फोर इज इक्वल टू ये आपका minus c over under the root a square plus b square, ठीक है। अब देखो मोड है ना तो ये माइनस प्लस हो जाएगा, मोड के अंदर जो माइनस होता है ना प्लस हो जाता है, और जो ये मोड है ना यहाँ से प्लस होते ही ये यहाँ से क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, ठीक है, मोड यहाँ से खत्म हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा। अब देखो क्या करना है आपने, इसके बाद है ना आपने बोथ साइड है ना स्क्वायर करना है, यानी कि यहाँ भी स्क्वायर करना है, यहाँ भी स्क्वायर करना है और यहाँ भी स्क्वायर। देखिए स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा, चार चौके सोलह is equal to c square upon a square plus b square. अब देखो समझना आप, ये सोलह है, ये नीचे है ना, ये ऊपर जाके गुणा में हो जाएगा a square plus b square is equal to c square. देखिए ये रिलेशन कहाँ है?
Sixteen, A square plus B square, ये ऑप्शन भी आपका करेक्ट है। देखिए डीएसएसबी 2014 का क्वेश्चन है, कितना इजी सा क्वेश्चन पूछा गया था। देने को तो ये यहाँ पे कुछ और भी इक्वेशन के सेंटर कुछ और देके इस circle का सम को थोड़ा लेंथ ही आपका टाइम थोड़ा खींच सकता था, बट देखिए इजी वे से दिया है क्योंकि एक मिनट का में तो आपने सोल्व आउट करना है, बट पेन तो चलाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि ट्रिक ऐसे ही लगे कि पेन ही ना चलाओ आप, पेन तो चलाना पड़ेगा। आगे देखो क्या कहता है, द circle, ये circle गिवन है आपको, इंटरसेक्ट द line. देखिए याद रखना जब Line में ये यहाँ पे एम दे दे, एन दे दे, पी दे दे, तो रिलेशन निकलेगा वहां से, ठीक है। तो अब क्या कहता है, ये circle है, इंटरसेक्ट करता है इस Line को। देखो कैसे, ये circle है, ये Line है, इसको इंटरसेक्ट कर रही है यहाँ पे और दो पॉइंटों पे इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। आपको क्या है, two distinct point, if condition आपको बतानी है, जहां पे कंडीशन होना याद रखना। देखो मैंने आपको वीडियो नंबर पांच में बिल्कुल अच्छे से बताया है। ये क्या है, यहां से लेके इस Line से लेके सेंटर की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, इसको मैं P नाम दे देता हूं, ठीक है। क्या नाम दे देता हूं, P, perpendicular distance from centre to the line. अब देखो समझना, आगे अगर मैं इसको आगे बढ़ा दूं ऐसे, तो ये यहां से लेके यहां तक रेडियस हो जाएगी, बट जो रेडियस है वो ज्यादा है और जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ना, देखो यहाँ से ये कम है, तो मैं लिख देता हूं भाई परपेंडिकुलर से डिस्टेंस से ज्यादा हमारी रेडियस है, वो तो आपको गिवन भी है, दिख रही है। अब जो ये circle की इक्वेशन है, यहां से रेडियस निकालिए आप। देखिए circle की इक्वेशन अपने पास क्या है, circle की इक्वेशन है x square plus y square minus four x minus eight y minus five is equal to zero. ये circle की इक्वेशन है आपके पास, ये इज इक्वल टू जीरो लगाओ, है ना, ये इज इक्वल टू जीरो लगाओ, ये पचास नहीं है, खत्म कर दो इसको, इज इक्वल टू जीरो लगाओ, क्योंकि अगर आप जीरो नहीं लगाओगे ना तो पोलिनोमियल हो जाएगी। नहीं ये इक्वल है, ठीक है ठीक है, यहाँ जीरो मत लगाओ, ये इक्वल का साइन है यहाँ पे, राइट साइड जाके अपने आप जीरो हो जाएगा, है ना। अब ये ठीक है। अब देखो यहाँ से सेंटर निकालने हैं। सेंटर क्या होता है, जो एक्स का कोफिशिएंट होता है ना उसका हाफ करो, चार का आधा हो गया माइनस दो, और फिर साइन चेंज कर दो प्लस का दो, ये सेंटर हो गया। आठ का आधा हो गया माइनस चार और उसका साइन चेंज कर दो प्लस का चार, यानी कि दो चार इसके सेंटर हो गए, सेंटर भी मिल गए दो चार यहाँ, ठीक है। यानी कि जो सेंटर होते हैं ना, वो जो x का कोफिशिएंट होता है ना, पहला सेंटर जो दो आया वो g का मान होता है, जो दूसरा होता है वो f का मान होता है, यानी कि सेंटर मिल गया आपने, ठीक है। और जो इस इक्वेशन के अंदर जो ये पार्ट होता है ना कांस्टेंट, जिसके साथ ना तो x होता ना y, वो याद रखना वो c का मान होता है, c का माइनस पांच है। अब मैं यहां से रेडियस निकालूंगा, देखो ये भी तो circle की रेडियस है, ये रेडियस ही तो है circle की, तो मैं इस circle की रेडियस निकालूंगा। देखिए रेडियस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, under the root G square plus F square minus C, ये होता है रेडियस का फॉर्मूला। इज इक्वल टू, देखिए जी का मान क्या है दो, दो का स्क्वायर, एफ का मान क्या है आपका फोर है ना, एफ आपका फोर है, इसको रिमूव करते हैं, फोर का स्क्वायर और सी क्या है माइनस का पाँच है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा आपका अंडर द रूट दो दूना चार, चार चौके सोलह और माइनस माइनस प्लस, ठीक है ना, सोलह चार बीस और पाँच पच्चीस, स्क्वायर रूट पच्चीस और पच्चीस का वर्गमूल क्या हो गया पाँच, यानी कि यहाँ से आपको रेडियस मिल गई, इसकी रेडियस भी मिल गई, ये आर मिल गई, ये कितनी है पाँच, तो मैं ये आर को तो रिमूव कर देता हूँ, रेडियस ये लिख देता हूँ, ये पाँच है। देखो समझना आप, अब क्या हमारे पास एक line है जिसकी इक्वेशन है अपने पास, अपने पास देखो क्या क्या है, अपने पास सेंटर है दो चार, ठीक है, अपने पास यहाँ से ये रेडियस है, ये पाँच है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। अपने पास ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक परपेंडिकुलर डिस्टेंस को पी मानना है हमने, ठीक है। और आपको पता है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं फॉर्मूले की हेल्प से। कैसे, आपके पास अगर पॉइंट हो ना और इस line की इक्वेशन हो, इस line की इक्वेशन है आपके पास three x minus four y minus m is equal to zero, इस line की इक्वेशन है। अगर आपके पास एक पॉइंट है, मैं ये रिमूव कर देता हूँ क्योंकि आपको सेंटर मिल गया यहाँ से, जो रेडियस निकाली थी ना फाइव, वो देख लीजिए, मैं ये रिमूव कर देता हूँ, थोड़ा स्पेस बच जाएगा ये सम करने के लिए, ठीक है। अगर आप है ना इसकी प्रैक्टिस कर लोगे ना, ये समझाने के लिए इतना टाइम लगता है, अदरवाइज ये सम तो एक मिनट तो लेंगे ही लेंगे भाई, हो ही जाएंगे एक मिनट में। तो ये देखो समझो अब आप, आपके पास है ना क्या है, आपके पास एक पॉइंट है जो कि दो और चार है, यहाँ से आपके पास ये line है, देखो ये परपेंडिकुलर line, तो इसकी डिस्टेंस निकालनी है। इस line की इक्वेशन है three x minus four y, three x minus four y, three x minus four y minus m is equal to zero, ठीक है ना। अब देखो मैंने पहले ही लिखा था जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो रेडियस से कम है। अभी इस line से है ना इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं। कैसे निकालते हैं, ये पॉइंट है ना, इस line की इक्वेशन में पुट करो पहले तो तीन, तीन एक्स की जगह दो पुट करो, माइनस चार वाई की जगह चार पुट करो, माइनस एम अपॉन जो एक्स का कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर प्लस जो इस वाई का कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर, उसको अंडर द रूट और पूरे का मोड, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गई है ना पॉइंट से यहाँ तक की, और वो लेस है किससे, इसकी रेडियस, रेडियस कितनी निकाल ली है, पाँच निकाल ली है, अभी अभी तो निकाल ली थी वो पाँच, ठीक है। तो देखिए this one also equal to तीन दूनी छः, चार चौके सोलह है ना, सोलह में से छः गया, ये माइनस का सोलह था ना, माइनस का दस, माइनस का एम बटे सोलह और नौ पच्चीस का वर्गमूल पाँच लेस देन पाँच, ठीक है। तो पंजू पंजी पच्चीस हो जाएगा, ये मोड वैल्यू में है, यहाँ से माइनस कॉमन ले लो मोड में, वो माइनस का तो प्लस हो जाएगा, ये दोनों प्लस हो जाएंगे, ठीक है। पंजू पंजी पच्चीस हो जाएंगे कि दस प्लस एम लेस देन पच्चीस, ठीक है। अब क्या करो, माइनस के पच्चीस से तो ये बड़ा होगा, प्लस के पच्चीस इसके बीच में लाई करता होगा। अब देखिए क्या करना है आपने ना, ये जो माइनस का पच्चीस है ना, ये जो m की वैल्यू काटनी है आंसर में, तो ये दस है ना, यहाँ भी घटा दो दस, और दस प्लस एम यहाँ भी दस को सब्ट्रैक्ट कर दो, और ये पच्चीस है ना, इसमें भी दस घटा दो, तो ये माइनस का पैंतीस से बड़ा होगा, देखिए इससे कैंसिल हो जाएगा m और पंद्रह से छोटा होगा। तो देखिए ये कंडीशन m की कहाँ वेरीफाई कर रही है, ये कर रही है फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है फ्रेंड। ए I triple E दो हज़ार दस का क्वेश्चन था, I think so ये सम आपको समझ में आ गया होगा, बिल्कुल गहराई से क्वेश्चन था, ठीक है। एक बार इसको देख लीजिएगा दोबारा से, ऐसा नहीं है कि एक बार में कर पाओ, और वीडियो फाइव जरूर देख लीजिएगा, अदरवाइज ये ऊपर से जाने वाले हैं सारे sum. The point diametrically opposite to the point on the circle, देखिए बिल्कुल सिंपल सा सवाल है ये, इस टाइप के सवाल हम कई बार कर भी चुके हैं। इसमें क्या करता है, एक circle की इक्वेशन दे देता है, देखो ये इक्वेशन circle की दे दी इन्होंने। अब क्या कहता है भाई, ये इसका डायमीटर है, इस डायमीटर का एक एंड पॉइंट तो दे देगा ये, ये वन एंड जीरो, और ये कहेगा भाई दूसरा निकालो, देखो ये एंड पॉइंट निकालो। तो करना क्या होता है, जो ये circle की इक्वेशन है ना, ये लिख लो, x square plus y square plus two x plus four y minus three is equal to zero. Circle की इक्वेशन लिख ली। जो ये है ना, ये आपको पता है ये पहला एक्स होता है दूसरा वाई, जो ख-, खाली एक्स का कोफिशिएंट है ना उसके नीचे ये पहले वाला लिख दो, जो वाई का कोफिशिएंट है उसके नीचे दूसरे वाला लिख दो, इनको ऐड कर दो, दो और एक तीन, चार में जीरो जोड़ो, तो अब जो आंसर आया ना उसका माइनस टाइम्स कर दो, तो याद रखना माइनस थ्री माइनस फोर ये दूसरे पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे, कुछ भी नहीं लगाया, डायरेक्ट आंसर आ गया यहाँ से। फ्रेंड देखिए इस टाइप के सम ऐसे करेंगे, ए I triple E दो हज़ार आठ, और यही सब घूमते रहते हैं, ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट सम देखिए आप, ये तो इजी सा सम था, पहले भी कई बार करा चुका हूँ। The line, ये line है, देखिए इस line में भी सी दे दिया, मतलब कंडीशन, कंडीशन बनेगी। जहां पे line में है ना ये कांस्टेंट दे, तो याद रखना 120% कंडीशन बनती है। Is normal to the circle, भाई ये line है ना इस circle के ऊपर नॉर्मल है, तो याद रखना इस circle के सेंटर इस line की इक्वेशन को सेटिस्फाई करने वाले हैं। इस circle के सेंटर मैं पहले ही बता चुका हूँ नॉर्मल क्या होता है, वो circle से तो पास करता है और टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, वो नॉर्मल होता है। अगर circle के सेंटर से पास करता है तो इस circle का सेंटर उस नॉर्मल पे होगा, तो नॉर्मल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। जो नॉर्मल की इक्वेशन आपकी वो है a x plus b y plus c is equal to zero, but यहाँ से सेंटर निकालोगे वो हो जाएगा minus g and minus f.
है ना, वो सेंटर हो जाएंगे। ये सेंटर इस नॉर्मल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। अगर अभी तक आपने सेंटर ही नहीं निकालने आए हैं ना, तो पार्ट नंबर फर्स्ट देख लीजिए लीजिएगा, वहां पे बिल्कुल अच्छे से समझाया गया है। कभी आप यहाँ से उठाओ वीडियो को फिर नहीं समझ में आने वाले आपको। तो ये x की जगह वैल्यू रख दीजिए a minus g plus b, y की जगह रख दीजिए minus f and plus c is equal to zero, है ना। तो <clears throat> ये हो जाएगा माइनस ए जी माइनस, क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा ना, ये minus b f plus c is equal to zero, and ये माइनस कॉमन ले लो, ये माइनस माइनस और जो ये प्लस था ये माइनस हो जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा a g plus b g minus c is equal to zero, यानी कि ऑप्शन ए इस सम का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड 47 सम भी आपको समझ में आ गया होगा, एमपी सेट 2009 का सम था ये। नेक्स्ट देखिए 48 सम क्या कहता है, the sum of the square of the length of the chord intercept on the circle. तो फिर Line में एन दे दिया, एन दे दिया तो याद रखना फिर वो कंडीशन लगने वाली है। ये जानबूझ के है ना, क्या करता है, एक circle ले लेता है, उस पर एक Line को इंटरसेप्ट करा देता है। इस circle का सेंटर पता है आपको जीरो जीरो है, इस circle की रेडियस पता है आपको चार है। अब ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ना जो होगी, जो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी वो इसकी रेडियस से कम होगी, वो कंडीशन ही लेगा ये, और रेडियस चार है, जो इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो चार से कम होगी। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस में क्या चाहिए होता है निकालने के लिए, एक पॉइंट चाहिए होता है जो कि गिवन है जीरो जीरो, और, और जो आगे एक Line होती है उसकी इक्वेशन, उसकी इक्वेशन भी दे दी इन्होंने x plus y minus n. तो निकाल लो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो जीरो से, इस Line में ना ये पॉइंट पुट कर दो, ये हो जाएगा zero plus zero minus n over one का स्क्वायर, क्योंकि x का कोफिशिएंट का स्क्वायर y के कोफिशिएंट का स्क्वायर अंडर द रूट पूरे का मोड लेस देन फोर। ये p की वैल्यू है, p be the perpendicular distance, n by root two is equal less than four, और यहाँ से n लेस देन किससे, four multiply by root two. अब देखिए रूट टू की वैल्यू क्या होती है, तो n की वैल्यू क्या आ जाएगी, four into one point four one four two, तो ये approximately five point six six something आएगा आपका। तो n यहाँ से आपका आ जाएगा, देखिए n की वैल्यू पाँच से छोटी यानी कि वन है, टू है, थ्री है, फोर है एंड फाइव है। हमने तो क्या निकालना था, हमने तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी थी ना ए बी, तो ए बी डिस्टेंस क्या हो जाएगी, ए बी डिस्टेंस देखिए अगर मैं इस पॉइंट को एम ले लूँ तो ए एम डिस्टेंस है ना, ए बी डिस्टेंस का टू टाइम्स है, टू टाइम्स है ए एम डिस्टेंस, ठीक है। तो टू टाइम्स, वीडियो नंबर पाँच देख लीजिएगा, उसमें अच्छे से बताया गया है। तो अब देखिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये हाइपोटेनियस है, ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर किसके इक्वल होता है, हाइपोटेनियस माइनस बेस। बेस क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, जो कि हम ये निकाल चुके हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, अंडर रूट हाइपोटेनियस मतलब रेडियस का स्क्वायर माइनस बेस, बेस क्या है, बेस है n by under root two का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू टाइम्स, देखिए चार चौके सोलह माइनस एन स्क्वायर बाई ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा टू। ये दो जब स्क्वायर रूट के अंदर जाएगा तो ये किस वे से जाएगा, देखिए ये दो जब स्क्वायर रूट के अंदर जाएगा तो चार बन के जाएगा, चार मल्टीप्लाई बाई सिक्सटीन माइनस चार multiply by n square by two, ठीक है। तो सोलह चौके चौंसठ हो जाएगा ये, स्क्वायर रूट चौंसठ माइनस दो दूने चार, two n square. But n की वैल्यू तो हमने निकाल ली one two three four five, क्योंकि वो five less than five point six six, इसलिए फाइव तक ली है, ठीक है। अब क्या करना है, एन को पहले वन रखिए, यहाँ से कुछ भी वैल्यू आएगी, मान लीजिए चौवन समथिंग आई है, फिर एन को टू रखिए, फिर वैल्यूज आएंगी आपकी, थ्री रखिए, फोर रखिए, फाइव रखिए, यानी कि पाँच तक, एक दो तीन चार पाँच तक वैल्यू आएंगी। जब इन तीनों वैल्यू को आप जोड़ोगे ना तो आपका टोटल सम दो सौ दस होगा, जो कि ऑप्शन आपका ए बनेगा। देखिए इस टाइप का सम पूछा गया था जेईई मेन दो हज़ार उन्नीस में। इट मीन्स टाइम कंज्यूमिंग तो था, बट देख लीजिए circle के अंदर से इस टाइप का सम आया हुआ था। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ जाते हैं, ठीक है। भले ही आपको इसमें देखा, देखो सम मत, ऐसा नहीं है कि आंसर पे मत जाना, आप कॉन्सेप्ट समझना भाई, कॉन्सेप्ट किस वे से, अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना फिर तो आप सम कर लोगे। देखिए नेक्स्ट सम देखिए क्या कहता है, the straight line x plus two y is equal to one meet the coordinate axis. देखो भाई दो कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लो पहले तो, ये भी जेईई मेन का सम है, जेईई मेन पता नहीं कैसे सम पूछ रहे हैं ये। एक ये line है, क्या है, x plus two y is equal to one. अगर मैं अ, ये खाली x है, है ना, अगर मैं x को जीरो लूं इस इक्वेशन में, देखो y क्या देगा, x को जीरो लूं तो y का मान देगा वन बाई टू। अगर मैं y को जीरो लूं इस, इस इक्वेशन में, y को जीरो लूं तो x क्या देगा, वन देगा, यानी कि ये इंटरसेक्शन है। देखिए अगर मैं बात यहां की करूं, यहां पे क्या होता है, आपका x तो जीरो होता है, y वन बाई टू है। अब देखो अगर बात मैं इसकी करूं यहां की, तो यहां पे x एक्सिस पे y आपका जीरो है, x वन है, y जीरो है, x वन है। तो ये line है ना कुछ इस वे से गई है, कुछ इस वे से, है ना, जो इसको इंटरसेक्ट करिए। आगे क्या बोलता है, इस स्ट्रेट line, ये एक स्ट्रेट line है, meet the coordinate axis at point A and B, नाम रख दो, ये पॉइंट ए है एंड ये पॉइंट क्या है, बी है। आगे देखो क्या कहता है, A B and the origin.
आगे क्या, and point A B and a circle is drawn through A B. भाई एक circle ऐसा बना गया है A B and the origin, एक जो ऐसे देखो समझो, मैं कलर चेंज करता हूँ, ये circle है ना कुछ इस टाइप से है जो ए बी से पास किया है और ओरिजिन से भी पास करते हुए ये बी पॉइंट से पास करते हुए कुछ इस वे से ये circle बना है। समझ लीजिए आप इसको, देखिए इस वे से बना है ये circle. जो circle देखो तीन पॉइंट से पास कर गया, बी पॉइंट से, ए पॉइंट से एंड ओरिजिन से। ओरिजिन क्या है इसका, जीरो जीरो, ठीक है, जीरो जीरो पास कर गया। आगे क्या कहता है ये, आगे कहता है then the sum of perpendicular distance from A B on tangent to the circle at the origin is. देखिए भाई एक टेंजेंट है जो इसके ओरिजिन पे है, ठीक है, ये, ये टेंजेंट है जो इसके ओरिजिन पे है। इस टेंजेंट से जो इस पॉइंट की डिस्टेंस है ना, और इस टेंजेंट से जो ये ए पॉइंट की डिस्टेंस है, इन दोनों डिस्टेंसों का सम निकालना। हाँ हम सम निकाल सकते हैं क्योंकि अपने पास एक पॉइंट है, और अगर मैं ये जो टेंजेंट है, ये टेंजेंट है ना, अगर मैं इस टेंजेंट की इक्वेशन निकाल लूं तो पॉइंट एंड इक्वेशन की हेल्प से ये डिस्टेंस निकल जाएगी, पॉइंट एंड इक्वेशन की हेल्प से ये डिस्टेंस निकाल देंगे, दोनों को जोड़ लेंगे, आंसर आ जाएगा अपना, ठीक है ना। तो ये जो है टेंजेंशियल फॉर्म है, मैं इसकी इक्वेशन निकालूंगा। और सबसे पहले मैं कह देता हूं, देखिए इस पूरे सम में एक मिस्टेक है, यहाँ पे लिखना चाहिए था इन्होंने, जो भाई ए एंड बी है ना वो डायमीटर है, डायमीटर ऑफ ए circle. जो ए बी है ना डायमीटर है, अगर ए बी डायमीटर है ना तो याद रखना इसका सेंटर कैसे निकालना है। देखो ये क्या है, ये आपका पॉइंट क्या था, ये पॉइंट था आपका, हम्म, एक्स जीरो था, वाई वन बाई टू था, एक्स जीरो था, वाई वन बाई टू था, ये वन जीरो है, ठीक है। ये पॉइंट मैं यहाँ से इसको दोबारा लिख देता हूँ, ये यहाँ से ये पॉइंट है ना आपका, देखिए ये वाला पॉइंट ये है आपका वन एंड जीरो, ठीक है। देखो जीरो में वन ऐड करो एंड उसका हाफ कर दो तो ये बीच का पॉइंट मिल जाएगा। वन बाई टू में जीरो ऐड करो और उसका हाफ करो तो वन बाई फोर मिल जाएगा, है ना। तो आपको सेंटर मिल गए, अब समझ में आ गया ना, आपको सेंटर मिल गए। तो इस ये जो टेंजेंट है ना, इसकी इक्वेशन निकालेंगे। तो इसकी इक्वेशन निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होगा, याद रखना, एक circle चाहिए होगा जिस circle पे ये टेंजेंट है, उस circle के सेंटर चाहिए होंगे और इस टेंजेंट के ऊपर एक पॉइंट चाहिए होगा। दोनों चीजें हैं, circle के अंदर सेंटर भी है, टेंजेंट के ऊपर पॉइंट भी है। चलो अब एक मैंने बताया है वीडियो नंबर पांच में, इनिशियल में बताया है equation of a tangent of a circle क्या होती है वो समझ लीजिए, वो होती है x x one, x one y one, ये पॉइंट होते हैं जहां से टेंजेंट पास करता है, x one y one, x x one plus y y one plus g x plus x one plus f y plus y one plus c is equal to zero, ये होती है इक्वेशन, ठीक है। अब देखिए एक्स एक्स वन जीरो है, वाई वाई वन जीरो है, प्लस जी की वैल्यू क्या है, वन बाई टू है, एक्स एक्स वन तो आपका जीरो ही है, प्लस एफ की वैल्यू क्या है, वन बाई फोर है, है ना, और ये वाई प्लस वाई वन है, वाई वन जीरो ही, प्लस सी सेंटर। देखिए ये circle ओरिजिन से पास करता है तो सी अपने आप जीरो हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आपका one by two x plus one by four y is equal to zero, और यहाँ से आप कैल्शियम ले लोगे तो two x plus y is equal to zero, यानी कि ये इस टेंजेंट की इक्वेशन आ जाएगी। अब देखो अपने पास टेंजेंट की इक्वेशन है, एक पॉइंट है, यही इक्वेशन है, ये दूसरा पॉइंट है। पहला पॉइंट क्या है, वो है जीरो वन बाई टू, और दूसरा पॉइंट, पहला पॉइंट है zero and one by two, दूसरा पॉइंट है वन एंड जीरो, और इसकी जो ये line है, इस line की इक्वेशन ये है। अब देखो आपके पास इस line की इक्वेशन है और zero one by two point है। पॉइंट से इस line की इक्वेशन, जो ये line की इक्वेशन है, इस line से इस पॉइंट की डिस्टेंस निकाल सकते हो, मान लीजिए फाइव आई है, ठीक है। फिर दोबारा से, दोबारा से आपने क्या करना है, जो ये पॉइंट है ना वन जीरो, इससे फिर दोबारा से इस line की मान लीजिए सिक्स आई है, दोनों को ऐड कर दीजिए ग्यारह, वो आपका आंसर होगा। आप इसको सेल्फ करिएगा, टाइम कंज्यूमिंग है ये, टाइम वीडियो लेंथी हो जाएगी, बट मैंने तरीका बता दिया है, इस वे से ये सम हो जाएगा, आप थोड़ा वेरीफाई करके देखना है, ठीक है। नेक्स्ट सम पे आइए, पचासवां सम जो लास्ट सम है इस सीरीज का, equation of the normal to the circle at the point is. देखिए इक्वेशन निकालनी है नॉर्मल की। मैंने क्या बोला था भाई, नॉर्मल क्या होता है, पहले तो एक बात समझ लीजिए, नॉर्मल वो line होती है जो circle के तो सेंटर से पास करता है बट टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, वो नॉर्मल हो गया, ठीक है। इस इक्वेशन से आप circle के सेंटर निकाल सकते हो। circle का सेंटर क्या हो गया, एक्स का कोफिशिएंट फाइव माइनस फाइव है, उसका ऑफ कर दो और उसका अपोजिट तो प्लस का फाइव बाई टू, और दूसरा वाई का जो कोफिशिएंट टू है उसका ऑफ कर दो, प्लस का टू है तो माइनस का वन ले लो, क्योंकि प्लस के टू का हाफ माइनस का वन और उसका अपोजिट साइन। देखिए प्लस का टू है उसका हाफ करिए, प्लस का वन उसका अपोजिट साइन माइनस वन, तो ये सेंटर निकल गए, सेंटर निकल गए। अब देखो ये भी पॉइंट दे रखा है जहां पे ये टच करता है इसको, ये फाइव सिक्स पॉइंट पे टच करता है। और ऊपर क्या है, जब इक्वेशन निकालनी है ना तो एक्स वाई अपने पास से मानने होते हैं, तो आपको पता ही है। अब देखिए मैं आपको सिंपली समझा देता हूँ। अब एक line पर आपने तीन पॉइंट मिल गए, पहला पॉइंट है ये तो हमने अपने पास से लिया है, दूसरा पॉइंट फाइव सिक्स मिल गया, तीसरा पॉइंट मिल गया पाँच बटे दो और माइनस एक, ठीक है। अब हमारे को पता है अगर एक line पे तीन पॉइंट हो ना तो इनकी, इनके स्लोप इक्वल हो गए, तो पहले ए बी का स्लोप निकालेंगे और फिर बी सी का स्लोप निकालेंगे, दोनों के इक्वल रख देंगे। निकाल लो पहले ए बी का स्लोप क्या हो जाएगा, वो y minus six x minus पाँच इज इक्वल टू, फिर बी सी का स्लोप निकाल लीजिए, सी माइनस वन करोगे तो प्लस का वन हो जाएगा और ये पाँच माइनस पाँच बटा दो हो जाएगा। कर लो सोल यहाँ से, y minus six x minus पाँच इज इक्वल टू छः और एक सात, पाँच दूनी दस में से पाँच गया, पाँच दूना दस, दस में से पाँच गया पाँच बटे दो, है ना। तो आप मल्टीप्लाई कर दो इनके क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ से, चलो मैं कर ही लेता हूँ, ये हो जाएगा five by two y minus दो तिया छः और पाँच तिया पंद्रह, है ना, is equal to seven x minus सत्तू पंजी पैंतीस, तो ये हो जाएगा आपका सेवन एक्स, ये सेवन एक्स यहीं माइनस का फाइव बाई टू वाई, है ना, और माइनस का पैंतीस और प्लस का पंद्रह, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से एलसीएम सात दूनी चौदह माइनस पाँच वाई और ये है ना, तो ये पैंतीस में से पंद्रह गया दस और दस दूना बीस हो जाएगा, है ना, टू जीरो, क्योंकि दो एल सी एम आया तो चौदह एक्स माइनस पाँच वाई प्लस बीस, ये चालीस होएगा क्या, हाँ बीस दूना चालीस, बीस ही होएगा ना, पंद्रह बीस, बीस दूना चालीस, दो से मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये चालीस हो जाएगा, यानी कि चौदह एक्स माइनस पाँच वाई प्लस चालीस माइनस पाँच वाई प्लस चालीस, चौदह एक्स माइनस पाँच वाई प्लस नन ऑफ दी, चौदह एक्स माइनस पाँच वाई होना था और प्लस चालीस होना था, ये प्लस चालीस तो अगर यहाँ माइनस होता तो हो जाता। फ्रेंड देखिए ये सम आई थिंक सो आपको समझ में आ गया होगा, PGT 2009 का सम है ये, है ना, इंपॉर्टेंट सम है। देखिए कैलकुलेशन में कहीं भी आपसे भी मेरे से भी मिस्टेक हो ही जाती है, कहीं ना कहीं में भी हो गई होगी, नन ऑफ these answer आया इसका, बट आप देखते रहिए, तरीका यही रहेगा, बने रहिए चैनल पे। चैनल का नाम है MOHANSIR lecture 02। अगर आपको मेरे चैनल पसंद आए हैं ये ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो बने रहिए मेरे साथ। Thanks for watching my channel. Thanks.